अम कभार कोड़ुछें, आमी शाधरन मानुश, आमादे तिनोमुल कॉंग्रेस कोर्मी, एड्मिनिस्टेशन, शकुल की धुन्न बाद जानाची, नेशनल प्रेस, इंटरनाशनल प्रेस, रिजियोनल प्रेस, डिस्टिक्ट प्रेस, लोकाल प्रेस, शकुल की धुन्न बाद आराइक जोन शुषमा शोहित परिवारेर में एबंग आराइक जोन होच्छे आपदूस्थामाद चार जोन के दिये आमार नोमिनेशन एक पोजार होए छे एबंग शुफियार आमाची पिलेक्षान एजेंट होए छे आमी काजगो कोरे आमी एकखुणी बेरियेल आम एबार आमार कि कचटोखाटओ फोगराम आछे नोन-दग्रां में किच्चु भीजित आछे आमी शेखरे जाबो, कोण बो, तारपरा मी कालकी शकल बाला, कोलकातां फिरी जाबो, कारण जिये तु कालकी आमादे मैनिफेस्ट वाचे आमी आज की चोलो जेदे पर्तम किन्तो किचु किचु डिकोईस्ट थाका है, आमा किशे ग्लूइप्ट एटेंड कुट थावे थैंक्यू देखून, आमेटा को था बोली माई फिलिंग्स इस वेरी क्लियर मेरा फिलिंग्स ए है अगर भबानिपूर में जो हमारा घर का छेत्रो है ओ हमारा पास कोई टाइम का बात नहीं थे हम एक दिन टाइम देने से हो जाता है कि हर साल हम हर क्लाब के लेकर, हर पुजा कमेटी के लेकर हर हिंदू, मुस्लिम, सीकिसाई सबको लेकर हमारा शारत एक महाबबत प्यार तो है, अभी भी रहेगा लेकिन नंदिग्राम इस नोट न्यू प्लेस टू मी तो जब मनननननन्दिग्राम में अंदुलन हुआ था तब नंदिग्राम में जो लोग लड़ रहा था बहुत सारे लिटर है मितनापूर का तो अभी वो लोगोने रास्ता में नहीं निकाला था लेकिन मितनापूर का नंदिग्राम में जो प्लोग्राम हुआ चाहे ओ 7th मार्चों, चाहे 10th ॡिसेμबर हो चाहे 14th मार्चों, हर दिन हर तरा मैं नंदिग्राम अंदुलन को साथ दिया है और इसी के लिए मेरे को दिल चाते थे जैसे मैं किसान अंदलोन के लिए 26 दिन हंगर स्टाइक किया था 14 देज हम धर्णा किया था इसी के लिए मेरे दिल कभी-कभी चाते थे जै कभी एक दफे हम सिंगूर नहीं तो नंदी ग्राम दोनों सो एक हम कंटेस्ट करी तो नंदी ग्राम अमारा याद में आया जब लास्ट ताइम हम मीटिंग में आया तो मैंने पूछा क्या तापतक उधर में अमले नहीं था युन आप ताइम आप देजिए तो सिट वस्ट वेकेट तो आग्जेम अगर हम कंटेस्ट करे थे ठीक है तो तो देल रुटेखने नहीं जब अएलस प्राइम हीज तो यपत्स वेकिए तो में में करनाणी धंव débू में एक्षक पुल आपलने प्री थे . जबेलावर सी सख्वन होगी तो में द सराणी में प्राइम्स миजर में करती है आपना नाम भूल सकती हूं, लेकिन नंदी ग्राम का नाम नहीं भूल सकती हूं, क्योंकि नंदी ग्राम का एक और नाम है, संग्राम, संग्राम. मैं स्टीट फाइटर रही हूं, नंदी ग्राम के मा, मा, भाई, बहने, सभी लोग मुझे याद रखें, और ये याद रखें, कि हमारी जीट होगी, और जो लोग कॉंटेक्स कर रहे हैं, जो नॉमिनेशन फाइल कर रहे हैं हमारे लिए, सब के लिए मेरी तुभेश्चा, बगल में खेजुरी है, हल्दिया है, पटासपुर है, भगवानपुर है, एग्रा है, तमलुक, सुताहटा है, काथी दक्षिन उत्तर है, सब के लिए में प्राथना करती हैं, ममता बेनर जी ने एक बार फिर से वही बाते गई हैं पुरानी वाली, नंदी ग्राम से उनका रिष्टा, नंदी ग्राम के लिए आंदोलन, नंदी ग्राम के किसानों के लिए आंदोलन, नंदी ग्राम के किसानों के लिए भूख अर्ताल और ममता बैनर जी बार बार ये याद दलाना नहीं भूल रही है कि नंदी ग्राम का मैंने साथ दिया था नंदी ग्राम जब मुसीबत में था मैं उनके साथ खड़ी हुई थी नंदी ग्राम पर जब अत्यचार हो रहा था मैं उस अत्यचार के खलाफ लड़ी थी मुश्किलों से यहाँ पर पहुँची थी तो यह तीन पस्विरें यहाँ पर आपके सामने ममता बैनर जी नामंगन बत्र दाखिल कर चुकी हैं और नॉमिनेशन सेंटर वो पहुची थी पैदल और उससे पहले उन्होंने प्रसिद्ध सिद्ध शिव मंदर में पूजा अर्चना की थी आईए एक बार हम आपको फिर से सुनवाते हैं ममता की बात कब बात नहीं थे हम एक दिन टाइम देने से हो जाता है कि हर साल हम हर क्लाप के लेकर हर पुजा कमेटी के लेकर हर हिंदू मुस्लिम सी किसाई सबको लेकर हम अरशाद एक महबत प्यार तो है अभी भी रहेगा लेकिन नंदिग्राम is not new place to me तो जब मनंदिग्राम में जो लोग लड़ रहा था बहुत सरे बिर लीडर है मितनापुर का तो अब आप लोगोने रास्ता में नहीं निका ला था लेकिन मितनापुर का नंदिग्राम में जो प्रोग्राम हुआ चाहे on 7th मार्चो चाहे 10th ॡिसेंबर हो चाहे 14th मार्चो हर दिन हर तरय मैं चाहते थे, जैसे मैं किसान अंदलन के लिए 26 दिन हंगर स्टाइक किया था, 14 देज हम धर्ना किया था, इसके लिए मेरे दिल कभी-कभी चाहते थे, जै कभी एक दफ हम सिंगूर, नहीं तो नंदी ग्राम, दोनों सो एक हम कंटेस्ट करें। तो नंदी ग्राम हमारा याद मे तो मैंने पूछा, क्या तॉप तक उधर में एमले नहीं था, इनो एमले देट टाइम रिजाइन, चो सीट वास टोटल भेकेंट, तो आई आग्जेम, अगर हम कंटेस्ट करें थे, ठीक है, तो देन दे साउटेट लाइक एनिधिंग, और में फूल सपर्ट, विकोस अब सुना ममता बैनरजी को आपने, हम हल्दिया आपको लिए चलते हैं, हल्दिया से इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी है, हमारी सही होगी चित्रा जिक्र किया, और लोगों से अपील की, कि वो उनके पक्ष में मदान करें, जिस तरह की बाते वो कहती हैं, यह ममता दीदी का पूरा काफिला, जो यहां से घुजरता हुआ, एस डियो आफिस से आपको दिखाई दे रहा है, अपने आप में काफी जादा एहम आज का दिन मम पारे तमाम दर्शकों की ओर से, उन्होंने सामने जो बाते रखी हैं, उसमें सबसे महतुपूर्ण, बार बार वो आंदोलन का खिक्र करती ही, भवानी पूर से वो नंदीग्राम क्यों आ गई, चुनाव लड़ने के लिए, तो उनके ओर से कहा गया कि मैं सिंग्बूर या नंदीग्राम से चुनाव लड़ना चाहती थी, ये जगह मेरे लिए नहीं नहीं है, आपको बता दी ये तमाम बाते ममता दीदी इसलिए कह रही हैं, क्योंकि बीजेपी की ओर से, शुबेंत उधिकारी नंदीग्राम को लेकर बाहरी होने की आरूप, उनके ओपर मर रहे ह इसी वज़े से ममता बैनरजी ने ये तमाम बाते कहीं, अब ता संबोधन खतम किया, नंदीग्राम से ना मांकर क्यों उनकी ओर से दाखिल किया गया, उसका जिकर करने के बाद ममता बैनरजी का ये काफिला अब आगे की ओर बढ़ता हुआ, यहां से फिर नंदीग्राम व के सामने हैं, भारती जनता पार्टी पूरी ताकत से चुनावी मैदान में हैं, ऐसे में ममता बैनरजी नंदीग्राम से जो दावा टीमसी के ओर से किया जा रहा है, कि एक लाग से जादा मतों से वो शुबेंदु अधिकारी को हरा देंगी, या फिर शुबेंदु अधिका कशलो के करते हैं, कुछ लोगों से भाचीत करते हैं कहां से आ रहे हैं अप लोग मिलपूर्ट से आरह है, पलोम्नों के वह ममताता है, जित है, क्या हजदि? जिदेंगे चांदी की इन्तिक्राइब बाहरी है नंदिग्राम में बाहरी है पाट्चे से लेके बुढ़े तक मतलब अच्छा यह बताए चित्रा चित्रा सुन पारे हैं बहुत बीड़े वाँ पर क्या मारी आवास पहुंच रही है आप तक शोर बहुत है भीड़ बहुत है चित्रा लाई हुए हमारे साथ लेकिन बहुत जादा भीर शोर बहुत जादा सुन पारे हैं यह बताई और बात करें आप से ममता बेनर जी के emotional card के बारे में आपसे बात करें क्योंकि लगातार कह रहे हैं आज भी उन्होंने कहा या दिला दिया सारा मैंने किसानों के लिए अंदोलन किया था मैं अपना नाम भूल जाओंगी से कभी भी सिंगूर का नहीं भूल सकती ये बताई आज का कारिक्रम क्या है कि नहीं बोलेंगे अभी चुंकि ये नामांकन का दिन था इस वज़े से मैं चाहूंगी कि सत्याप थोड़ी से इधर आईए ये पीछे आदेखिए तमाम लोग ममता बेनर जी को देखने सुने के लिए आए थे आप यहां से तमाम वो लोग निकल रहे हैं ममता दीदी के जलक पाने के लिए जो खड़े वेते खास और से टीमसी के कारे करता आम लोगों की भी इसमें मौजुद्गी है लेकिन अपने आप में काफी जादा एहम आज का दिन ममता बेनर जी के जीत के दावे कर रहे हैं लेकिन इसके साथ ही आपको ये भी बता दे साहीर कि यहां प पूछा गया कि अकॉन जीतेगा तो उनका कहना है कि बीजेपी कुछ लोगों का कहना है कि लड़ाई काटे की है तो कुछ ऐसे हैं जो मानते हैं कि ममता बैनर जी हैट्रक लगाने में काम्याब होंगी ऐसे में आगे क्या हो यहीं से जीते हैं और जबरदस जीती लगबक 67 प्रतीशत वोट उन्हें मिले थे अब वो टीमसी छोड़ कर बीजेपी में चले गएं हैं तो वहीं के तो लोग क्या कहा रहे हैं लोगों की क्या राये हैं उनके बारे में वोई जुनों ने वोट दिया था अ बैइंसी वालों नहीं वोट दिया था ना जित्कित बड़ी बिलकुल इतनी बड़ी जीत जो शुबेंदु अधिकारी को मिली थी उसके पीछे टीमसी के लोग थे उनका ये कहना है कि टीमसी का वो काड़र था टीमसी के वोड़ते जो शुबेंदु को मिलते थे लेकिन आप वही ममताब एनरजी के पक्षपे वोड़ करेंगे कुछ लो अच्छा काम किया दो तीन काम बता हिए आप देखिए 25-30 सल पहले आप रोड़ देखिए और इस आप रोड़ देखिए हॉस्पिटल देखिए कि डेवलोमेंट का दूसरा नाम ही ममता मेनरजी है कि नंदी ग्राम से तो शुबेंद अधिकारी बड़े मार्जिन से जीते सी पश्लिपा अच्छे शब्दों का इस्तमाल करेंगे किसी के लिए रखा रखाए बताए लेकिन शुबेंद लोग हैं लोगों की भामनाएं हैं चित्रा हमारी संबाद्दाता हमारी सहयूगी आज हलचल वाला दन है पश्चे मंगार मैं और खास तोर से ममता बैनर जी के नॉमिनेशन को लेकर सब्बर दौस्त सुबाद से हलचल